मित्रों, अपने द्वारा किए गए कर्म का फल सबको भोगना पड़ता है। आइए एक कथा आपको सुनाते हैं। काशी में एक विद्वान ज्योतिषी रहते थे। एक दिन काशी नरेश अपनी कोई समस्या लेकर उनके घर पहुँचे। ज्योतिषी जी कहीं बाहर गए हुए थे तो राजा ने उनकी धर्म पत्नी से पूछा, देवी जी, आपके पति ज्योतिषी जी महाराज कहाँ गए हैं? तब उस स्त्री ने अपने मुख से अपने ही पति को अयोग्य, असह्य दुर्वचन कहे, जिसको सुनकर राजा हैरान हुए और मन ही मन कहने लगे कि मैं तो अपनी समस्या का समाधान लेकर आया था, परंतु अब इनकी समस्या के सामने तो मेरी समस्या छोटी लगने लगी है, तो पहले मैं इनका ही हाल पहले पूछूँगा। इतने में ज्योतिष जी महाराज आ गए। घर में प्रवेश करते ही ब्राह्मणी ने ज्योतिषी को अनेक दुर्वचन कहकर उनका तिरस्कार किया, परंतु ज्योतिषी जी चुप रहे और अपनी स्त्री को कुछ भी नहीं कहे। तदंतर वे अपनी गद्दी पर आ बैठे। बहुत देर तक वह ब्राह्मणी ज्योतिषी को बुरा भला कहती रही। एक बार तो नरेश को भी क्रोध आ गया और वे आवेश में आने ही वाले थे, पर ज्योतिषी ने उन्हें चुप रहने का इशारा कर दिया। थोड़ी देर बाद ब्राह्मणी अंदर चली गई तो ज्योतिषी ने राजा की ओर ध्यान दिया, कहिए राजन, कैसे आना हुआ? तो राजा बोले कि आया तो, तो था अपने बारे में पूछने के लिए, परंतु पहले आप अपना हाल बताइए कि आपकी पत्नी अपनी जुबान से आपका इतना तिरस्कार क्यों करती है, जो किसी से भी नहीं सहा जाता, और आप जिनका मान सम्मान पूरे राज्य में इतना है कि स्वयं नरेश को भी आपके दरवाजे पर आना पड़ता है, वह इतना सब कैसे सहन कर लेते हैं, इसका क्या कारण है? तब ज्योतिष ने कहा, राजन, यह मेरी स्त्री की गलती से नहीं, मेरा कर्म का परिणाम है। दुनिया में जिसको भी देखते हो, अर्थात भाई, पुत्र, शिष्य, पिता, गुरु, संबंधी, जो कुछ भी है, सब अपना कर्म ही है। यह स्त्री नहीं, मेरा किया हुआ कर्म ही है और यह भोगे बिना कटेगा नहीं। अपना किया हुआ जो भी कुछ अशुभ शुभ कर्म है, वह अवश्य ही भोगना पड़ता है। बिना भोगे तो सैकड़ों करोड़ों कल्पों के गुजरने पर भी कर्म नहीं टल सकता। इसलिए मैं अपने कर्म खुशी से भोग रहा हूँ और अपनी स्त्री की ताड़ना भी नहीं करता, क्योंकि आगे इस कर्म का फल न भोगना पड़े। महाराज, आपने क्या कर्म किया था? तो ज्योतिषी जी कहे, सुनिए, पूर्व जन्म में कौवा था और मेरी स्त्री अपने पूर्व जन्म में गद्दी थी। इसकी पीठ पर फोड़ा था, फोड़े की पीड़ा से यह बड़ी दुखी थी और कमजोर भी हो गई थी। मेरा स्वभाव बड़ा दुष्ट था, इसलिए मैं इसके फोड़े में चोच मारकर इसे ज़्यादा दुखी करता था। जब दर्द के कारण यह कूदती थी तो उसकी फजीहत देखकर मैं खुश होता था। मेरे डर के कारण यह सहसा बाहर नहीं निकलती थी, किंतु मैं इसको ढूंढता फिरता था। यह जहाँ मिले वही इसे दुखी करता था। आखिर मेरे द्वारा बहुत सताए जाने पर त्रस्त होकर यह गांव से दस बारह मील दूर जंगल में चली गई। वहाँ गंगा जी के किनारे सघन वन में हरा हरा घास खाकर और मेरी चोटों से बचकर सुखपूर्वक रहने लगी। लेकिन मैं इसके बिना नहीं रह सकता था। इसको ढूंढते ढूंढते मैं उसी वन में जा पहुंचा और वहां इसे देखते ही मैं इसकी पीठ पर जोर से चोंच मारी तो मेरी चोंच इसकी हड्डी में चुभ गई। इस पर इसने अनेक प्रयास किए, फिर भी चोंच न छूटी। मैंने भी चोंच निकालने का बड़ा प्रयत्न किया, मगर न निकली। पानी के भय से ही यह दुष्ट मुझे छोड़ेगा, ऐसा सोचकर यह गंगा जी में प्रवेश कर गई, परंतु वहां भी मैं अपनी चोंच नहीं निकाल पाया। आखिर पानी के बड़े प्रवाह में प्रवेश कर गई। गंगा का प्रवाह तेज होने के कारण हम दोनों बह गए और बीच में ही मर गए। तब गंगा जी के प्रभाव से यह तो ब्राह्मणी बनी और मैं बड़ा ज्योतिषी बना। अब वह मेरी स्त्री हुई है जो मेरे मरण पर्यंत अपने मुख से गाली निकालकर मुझे दुख देगी और मैं भी अपने पूर्व कर्मों का फल समझकर सहन करता रहूंगा, इसका दोष नहीं मानूंगा, क्योंकि यह किए हुए कर्मों का ही फल है, इसलिए मैं शांत रहता हूं। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।